हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक वेलकम टू वीडियो खर्जाना इस वीडियो खर्जाने चैनल में आप सबी लोगों का हार्दिक स्वागत है अभी तक अगर आपने हमारा वीडियो खर्जाना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले फ्रेंट्स इस वीडियो खर्जाने चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले टाइम पर आपको एजुकेशनल वीडियो मोटिवेशनल वीडियो टेकनिकल वीडियो जर्नी वीडियो और किचिन रेसिपी वीडियो और आपको टाइम पर डिलिवर होते रहेंगे और हाँ दोस्तों बैल आइकन पर क्लिक करना न भूलिएगा क्योंकि जब भी अगर आप बैल आइकन पर क्लिक करते हैं तो आपको हमारे न्यूली अप्डेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं सब्जेक्ट मैंस क्लास जट्च चैप्टर 5 अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन प्रेंड्स हम आपको फ़ल्य इंट्रक्ट पार के बारें बताते हैं अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन का इंट्रक्टीप पारें जो है We observe of the important points of arithmetic progressions Arithmetic progressions, list of the numbers is set to a form of an AP कोई भी number की जो list है, उसको हम कब कह सकते हैं कि It is an form of AP, arithmetic progression उसकी कुछ conditions होती हैं, वो हम आपको बताने जा रहे हैं List of the numbers given below, 1, 2, 3, 4, 5 and last term that is 7 It means इसमें plus 1, plus 1 अगर हम करते जाएंगे तो definitely एक स्रीज बन जाती और 3 को अगर हम 4 से या 4 को 3 से हम less करते हैं तो definitely 1 कास में common difference जो की generate हो रहा है दीकर है आपको सामने तो it means it is an AP, ये एक arithmetic progression की स्रीज है Each of the number in a list is called a term 1, 2, 3, 4 और 5 ये जो individual जो numbers हैं इनको हम term बोलते हैं और first term हमारा होता है that is 1 और last term that is 7 successive term उसके next वाली जैसे 5 से next value है 6 तो ये successive term है और 6 से just पहले वाले जो term है उसको बोलते हैं preceding term ऐसे 5 से पहले वाले जो term है that is 4 उसको भी हम preceding term बोलेंगे और 3 से आगे वाले जो term होगी वो होगी successive term और 4 से back में जो term होगी that is preceding term So the friends common difference d is equal to 1 that is 2 minus 1 is the fixed number Friends, यहाँ पर कोई से भी दो term consecutive consecutive मतलब लगातार 4 या फिर 5 या फिर 6 या फिर 5 या फिर 4 या फिर 3 कोई भी दो number center से या last but one से कहीं से भी दो number उठाएं और उनको आप अपस में बड़ी digit से small digit को आप मानस करें मानस करने पर जो value आती है उसको हम बोलते है common difference अगर यह fixed है common difference तो तो हमारी यह arithmetic progression की series है चलिए इसको हम और elaborate करते हैं आगे नीचे पढ़ते हैं किस प्रकार से हम पहचानते हैं कि वह series हमारी जो है वह arithmetic progression है या नहीं in AP denote first term that is A1 second term A2 third term A3 fourth term A4 and fifth term A5 और जो आखरी आखरी की जो term होती उसको हम बोलते हैं nth term that is A n so friends 1, 2, 3, 4, 5 and last 7 जो हमार पाद जो series का आखरी जो number था उसको हम 7 बोल लेंगे क्योंकि वो आखरी series का आखरी number है जो की given है कई series में आखरी number given नहीं होता है चलिए हम और आगे बढ़ते हैं इसको समझने के लिए deep understanding से so then AP becomes A1 A2 and A3 A4 and A5 आखरी term that is AM so the arithmetic progression is a list उसको हम define कैसे करेंगे बहुत simple मैं थाड़ है दोस्तों it is a list of numbers in which each term is obtained by adding a fixed number D to the preceding term except the first term first term कोई सी भी हो सकती है X,Y,Z लेकिन उसके बाद वाली जो term आईगी उसके अंदर एक fixed number को जोड़ दिया जाएगा और उससे एक नई term obtain होईगी इस प्रकार से वो fixed number next to next term में add होता चला जाता है और हमारी series बनती चली जाती है तो उसका मतलब वो arithmetic progression की form में वो series lie कर रही है so fixed term बहुत clear सी बात है a common difference of an AP it can be positive, negative और 0 the general form of an AP given below a, a plus d, a plus 2d, a plus 3d, a plus 4d up to nth में जो आखरी जो term में an is equal to a plus n minus 1d so friends the first term हमारा a1 यह होता है जो की first term है a2, second term a plus d से हम उसको निके करते हैं a हमारा वो इफर्स term का first a आ जाएगा, first term का आ जाएगी और plus d, common difference फिर a plus 2d, similarly a plus 3d add the a5 जो 5th जो term होगी a plus 4d but ultimately last में an जो होगा a plus n minus 1d friends common difference means जो होगा that is a2 means जो बड़ी वाली जो term है उसको हम less करेंगे small term से respectively next में जेखेंगे हम 3 को 2 से, वापस a4 a3 से, अगर हम यह चेक करेंगे कि हमारा जो d है क्या वो fix आ रहा है या नहीं आ रहा है अगर वो d remain the same between the subtraction of two term तो हमें पता लग जाएगा कि वो हमारी जो arithmetic progression है वो बिलकुल correct है और वो हमारी finite है finite हम arithmetic progression को कैसे बताते हैं finite number of term and it has a last term. किसी भी arithmetic progression की जो series है उसका अगर last term अगर defined है it means it is an finite ap so friends confuse बिलकुल नहीं होना है ap वो है arithmetic progression है क्योंकि common difference उसमें मौझूद है और उसी के basis पर common difference d अगर exist कर रहा है तो वो arithmetic progression है confirm यह करना है कि वो finite है या infinite है finite की सबसे important condition है it has a last term given तो यहाँ पर 8 last term given थी finite series हो गई है finite ap infinite ap of a term and it does not have a last term friends यहाँ पर जो ध्यान देने वाले बात यह है कि infinite ap means series हमारी ap जरूर है लेकिन वो infinite है वो इसलिए infinite है क्योंकि last term देखो friends यहाँ पर given नहीं it is blank so friends this is the main difference यह main difference यह last term given नहीं है इसलिए यह infinite है लेकिन है तो arithmetic progression के series हो तो confirm है फिकिन difference जो है वो फिस्ट है वो हो रहा है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह के पाद पता नहीं है and कहाँ पर होगी it means it is an infinite there is no end term so note common difference between any two consecutive term is the same so it is an ap बहुत simple सी बात है consecutive term के difference को अंतर को हम अगर वो common होता है definitely friends तो वो हमारी arithmetic progression series है like an example 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 4, 6, 8, 10 that is odd series 1, 3, 5, 7, 9, 11 that is even that is even that is odd series and उपरवाली जो second number के है वो हमारी odd even series है और third number के हमारी odd series है लेकिन difference जो है दोनों के बीच में वो common है 1 plus 2 3 plus 2 5 plus 2 that is 7 7 plus 2 that is 9 11 plus 2 that is 11 तो plus 2 is the common difference between the two term so common difference between any two consecutive term is not same it is not an AP अगर हमारा difference same नहीं होगा तो वो हमारी AP नहीं होगी friends बहुत क्लिर सी बाते मैं फिर रिपीट करा हूँ अगर difference between the term is not same means it is not an AP चलिए हम आगे बढ़ते हैं general form of an AP given below A plus A plus D A plus 2D A plus 3D A plus 4D at the end of the term that is an is equal to A plus N minus 1D means if an AP with the first term A and common difference D the nth term or a general form general term is given by an equal to A plus N minus 1D so friends बहुत क्लिरली मैं हमने इसको बता दिया है आपको चलिए अब हम यह चेक करते हैं अगर कोई AP दे रहे हैं तो इसका sum कितना होगा first sum of the first and term of an AP given below इसका जो फॉर्मला है s is equal to N upon 2 bracket star 2A plus N minus 1D फ़रा सा इस फॉर्मले का और हम elaborate करते हैं और खोलते हैं एक बार तो sum is equal to N upon 2 A plus A plus A N minus 1D friends A plus N minus 1D हमें पता है A N हमारा होता है तो हम उस value को यहां पूट करते हैं s is equal to N upon 2 A plus A N friends N term of an AP then A N equal to L अगर हम यह माल लेते हैं कि जो N त जो time है वो हमारी आखरी तरम है और वो आखरी तरम गिवन है that is L L is the last term of a finite AP तो हमारा formula क्या बन जाएगा s is equal to N upon 2 bracket A plus L so friends this is the alternate formula some of the first N positive integer is given by as N is equal to N bracket N plus 1 upon 2 so friends इस वीडियो को आप end तक जरूर देखिएगा जो भी questions इसके बाद जो आपको define होगा उसके end में आप जरूर देखें उसमें आपको end screen option दिखेगा end screen पे आप जो click करते हैं तो आपका next question प्ले होगा इसी प्रकार से आप इस वीडियो को like, share, subscribe जरूर करें so these are all the introductory part of this arithmetic progressions subject mass class 10 chapter 5 exercise 5.1 question number 2.3 solution video by video Khazana question 2 write the first four terms of the ap when the first term a and the common difference d are given as follows question 2.3 can the हम यहां a की value दे रखी 4, d की value दे रखी minus 3 so friends step by steps का हम solve करते हैं t term t1 का हम पास formula होता है that is a term t2 का formula होता है a plus d term 3 का होता है a plus 2d term 4 का होता है a plus 3d so the above steps represent an ap for the different values of a and d now substitute the value of a equal to 4 and d equal to minus 3 into the above given terms t1, t2, t3 and t4 चले हमने इसके value put करते हैं आप हमने value put करी है आपर step start करते है term t1 equal to 4 term t2 में 4 plus minus 3 term t3 में 4 plus 2 into minus 3 t4 is equal to 4 plus 3 into minus 3 of हम सके आपर करते हैं friends so friends term t1 equal to 4 term t2 equal to that is 4 minus 3 that is 1 t3 is equal to 4 minus 6 3 to 6 that is minus 2 term t4 is equal to 4 minus 9 that is minus 5 So friends, the first four terms of an AP are as follows 4, 1, minus 2, and minus 5. Now conclusion is, first four terms of an AP are 4, 1, minus 2, and minus 5. Hello friends, okay friends, अगर आपको इस वीडियो खजाने के माध्यम से इस question का solution अगर आपको बहुत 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 बहुतरीन तरीके से समझ में आ गया हो, तो friends, हमार इस वीडियो खजाने चनल को like करें, definitely don't forget to subscribe and don't forget to share. So friends, don't go away, stay tuned with us, we will get back to you next video. So till then, keep watching, keep learning and keep smiling. Thanks for watching, goodbye. I love you. I love you.